राहुल गांधी की सजा के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन। उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, झारखंड से लेकर महाराष्ट्र तक कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने सड़कों पर उतरकर फैसले का विरोध जताया। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को सूरत कोर्ट से मिली सजा के विरोध में पार्टी ने गुरुवार को देश भर में प्रदर्शन किया। यूपी, बिहार, उत्तराखंड और झारखंड से लेकर महाराष्ट्र आदि राज्यों में कांग्रेसियों ने प्रदर्शन किया। बिहार व हिमाचल प्रदेश विधानसभा में इस मसले पर कांग्रेस ने हंगामा किया। विधानसभा में गुरुवार को दूसरी पाली की कार्यकारी कार्रवाई जैसे ही शुरू हुई, कांग्रेस के विधायक शकील अहमद ने राहुल गांधी को मिली सजा का मामला उठाया। उन्होंने कहा कि देश में यह क्या हो रहा है, यह तो हद हो गई है। इस पर नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने कहा कि सदन में किसी संवैधानिक संस्था पर टिप्पणी दुर्भाग्यपूर्ण है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू और उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने भी केंद्र सरकार पर हमला बोला। वहीं राजस्थान कांग्रेस ने कांग्रेस मुख्यालय पर विरोध प्रदर्शन किया। वहीं कांग्रेस ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मिलने का समय मांगा। साथ ही कांग्रेस सोमवार को दिल्ली और अन्य राज्यों में इस मुद्दे को लेकर मार्च करेगा। झारखंड में हंगामा। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र के अंतिम दिन विधानसभा की पहली व दूसरी पाली बाधित रही। विधानसभा में कांग्रेस के सभी विधायक राहुल गांधी की सजा की जानकारी मिलने के बाद बेल में आ गए थे। यूपी कांग्रेस बोली, भाजपा साजिश रच रही। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने लखनऊ समेत प्रदेश के कई जिलों में प्रदर्शन किए। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कहा कि मोदी सरकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाने के कारण राहुल गांधी को निशाना बनाया गया। लखनऊ में विरोध प्रदर्शन की अगुवाई करते हुए पार्टी के प्रांतीय अध्यक्ष और पूर्व मंत्री नकुल दुबे ने कहा कि भाजपा राहुल गांधी की आवाज़ दबाकर अपनी कमियां छिपाना चाहती है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है, सत्ता में बैठे तानाशाह भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ दबा रहे हैं।
मैंने जानबूझकर कुछ नहीं कहा, राहुल गांधी ने कहा। कांग्रेस नेता राहुल गांधी के मोदी उपनाम टिप्पणी मामले में गुरुवार को सूरत सेशन कोर्ट में जिरह हुई। इस दौरान राहुल गांधी ने कम से कम सजा की मांग की, कहा कि उन्होंने जानबूझकर ऐसा कुछ नहीं कहा है। शिकायतकर्ता सुप्रीम कोर्ट में राहुल गांधी ने लिखित माफ़ी मांगी थी और उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने चेतावनी दी थी कि भविष्य में ऐसी बातें दोबारा न कही जाए। कोर्ट आरोपी को सुप्रीम कोर्ट ने सतर्क रहने की सलाह दी थी, लेकिन आचरण में कोई बदलाव नहीं आया। उनके अपराध की गंभीरता इसलिए बढ़ाई क्योंकि संसद द्वारा दिए गए भाषण का जनता पर बहुत व्यापक प्रभाव पड़ता है। राहुल की दलील। जज ने राहुल को दोषी करार देते हुए पूछा कि क्या कुछ कहना चाहते हैं? राहुल ने कहा कि वह भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलते रहते हैं, पर जानबूझकर ऐसा कुछ नहीं कहा था। बचाव पक्ष के वकील ने कहा कि राहुल ने जो बात कही थी उससे किसी को हानि नहीं हुई, तो कम से कम सजा दी जाए। शिकायतकर्ता अभियोग पक्ष के वकील ने कहा कि जो लोग कानून बनाते हैं वही तोड़ेंगे तो समाज में इसका क्या संदेश जाएगा, इसलिए उन्हें अधिकतम सजा दी जाए। कोर्ट अगर आरोपी को कम सजा दी गई तो इससे जनता में गलत संदेश जाएगा और मानहानि कानून का मकसद पूरा नहीं होगा। आईपीसी की धारा चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ के तहत सजा। शिकायतकर्ता पूर्णेश मोदी के वक, वकील ने बताया कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को आईपीसी की धारा चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ के तहत दोषी ठहराया गया है। उन्हें दो साल की सज़ा सुनाई गई है। सज़ा के खिलाफ उन्होंने दलील दलील भी दी है। अपील की अवधि तक जमानत पर रिहा किया जा सकता है और उन्हें अदालत की ओर से कानून के अनुसार तीस दिन के लिए जमानत दे दी गई है। अपील तक अदालत द्वारा सज़ा को निलंबित कर दिया गया है।